सो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? तो भाई आज की वीडियो में ना हम आपके लिए लेकर आए हैं all new TVS Apache RTR 180 का डिटेल रिव्यू। और आज की वीडियो में इस बाइक के बारे में हम आपसे काफी सारी बातें शेयर करेंगे, लाइक इस बाइक में क्या क्या फीचर दिए गए हैं, कैसी बाइक की लुक है, क्या आपको बाइक से माइलेज मिलेगी, क्या बाइक की टॉप स्पीड है। इसके अलावा दोस्तों अगर आप इस साल इस बाइक को परचेज करने वाले हो वो भी लोन पर, तो आपको कितने कम से कम Downpayment इस बाइक के लिए करनी है, ये भी मैं आपको आज की वीडियो में बताने वाला हूँ। तो आज की वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं।
I'm feeling it. My bones telling me it's right. It's so different. But when you take me to the light, it's like a cigarette. And I'm burning at your lips. Start so innocent.
तो यहाँ पर ये रही हमारे सामने all new TVS Apache RTR 180 और यहाँ पर ये वाली जो बाइक है वो आज की डेट में दो कलर में यहाँ पर आती है। तो पहला कलर है इस बाइक का ग्लॉसी ब्लैक जो कि आप अभी देख रहे हो, और सेकंड कलर है इस बाइक का पर्ल व्हाइट। और यहाँ पर दोस्तों दोनों में से आपको कौन सा कलर बढ़िया लगता है तो ये आप हमें जरूर बताएगा। और बात करते हैं बाइक के एक्स शोरूम प्राइस के बारे में, तो इस बाइक का one lakh thirty three thousand two twenty rupees के आसपास का आज की डेट में इस बाइक का एक्स शोरूम प्राइस चल रहा है। इसके अलावा इस बाइक के On-Road Price के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर one lakh fifty eight thousand के आसपास की ये वाली बाइक आपको ओनर पड़ जाती है। तो चलिए भैया बात करते हैं कि यार हमें कैसी बाइक के यहाँ पर लुक्स देखने को मिल जाते हैं। तो गाइस अगर बात करते हैं बाइक के फ्रंट लुक के बारे में, तो हमें ना कुछ ऐसी यहाँ पर बाइक की फ्रंट लुक देखने को मिलती है जो कि यार काफी शानदार है। तो यहाँ पर टॉप पे आ जाते हैं इस बाइक के रियर व्यू मिरर, जिनका डिजाइन हमें कुछ ऐसा यहाँ पर देखने को मिल जाता है। बाकी यहाँ पर आपको टॉप पे इस बाइक का ब्लैक वाइजर आपको देखने को मिल जाएगा और यहाँ पर स्मार्ट एक्स कनेक्ट की यहाँ पर बैजिंग यहाँ पर साइड में की गई है। और बात करते हैं बाइक के इंडिकेटर्स के बारे में, तो गाइस यहाँ पर आपको हेलोजन बल्ब इंडिकेटर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा बात करते हैं बाइक के हेडलाइट के डिजाइन के बारे में, तो यहाँ पर काफी सुंदर इस बाइक का हेडलाइट का डिजाइन है। तो यहाँ पर आपको ना आई शेप में इस बाइक की डीआरएल लाइट देखने को मिलती है जो कि इस बाइक को काफी अग्रेसिव लुक यहाँ पर देती है। बाकी जो इस बाइक की हेडलाइट है वो यहाँ पर बहुत लो और हाई बीम पे वर्क करती है। इसके अलावा गाइस अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग और ना उसके नीचे आपको देखने को मिलेगा इस बाइक का फ्रंट मडगार्ड, जहां पर आपको सिल्वर और रेड कलर के आपको ग्राफिक देखने को मिलते हैं। और यहाँ पर साइड में आपको सुपर मोटो एबीएस मोड के आपको बैजिंग यहाँ पर साइड में आपको देखने को मिल जाती है। इसके अलावा दोस्तों बात करते हैं बाइक की साइड प्रोफाइल के बारे में, तो गाइस कुछ ऐसे में यहाँ पर बाइक की साइड प्रोफाइल देखने को मिलती है जो कि यार काफी बढ़िया। तो बात करते हैं बाइक के फ्यूल टैंक से, तो यहाँ पर दोस्तों आ जाता है टीवीएस का लोगो, वो भी थ्री में यहाँ पर की गई है आरटीआर की बैजिंग। और यहाँ पर अगर हम थोड़ा सा नीचे आए तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा बाइक का लेग गार्ड, उसके नीचे यहाँ पर आ जाता है बाइक का इंजन क्राउल, जहाँ पर टीवीएस रेसिंग की यहाँ पर बैजिंग हमें देखने को मिल जाती है। और यहाँ पर साइड में कुछ यहाँ पर कार्बन फाइबर आपको फिनिश देखने को मिल जाती है और यहाँ पर की गई है अपाचे की बैजिंग। इसके अलावा दोस्तों यहाँ पर आपको बाइक में ना रबड़ के आपको फुट पैक्स यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दिया गया है साढ़े गार्ड, वो भी रेयर फुटरेस्ट के साथ। और यहाँ पर बात करते हैं बाइक की सीट के बारे में तो यहाँ पर आपको सिंगल सीट इस बाइक में ऑफ़र की गई है, जो कि यार काफ़ी कंफर्टेबल है। और यहाँ पर जो बाइक का फ्यूल टैंक की कैप है, वो यहाँ पर दी गई है मेटल में, जिसके ऊपर हमें ई ट्वेंटी की बैजिंग यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती है। बाकी जो बाइक का फ्यूल टैंक का डिज़ाइन है, वो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर दिया गया और जो फ्यूल टैंक पे ग्राफिक है, वो भी यहाँ पर काफ़ी बढ़िया है। बाकी अगर हम चलते हैं बाइक के रियर में तो यहाँ पर आपको आर टी आर की बैजिंग यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर दिए गए बाइक के रियर में ग्रैब हैंडल और बात करते हैं बाइक की रियर लुक के बारे में तो गाइस कुछ ऐसी यहाँ पर बाइक की रियर लुक है तो यहाँ पर आ जाती है बाइक की टेल लाइट, उसके नीचे पर आ जाएँगे बाइक के इंडिकेटर और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी बाइक की नंबर प्लेट की माउंटिंग और ना उसके नीचे आपको एक छोटा सा यहाँ पर रिफ्लेक्टर देखने को मिल जाता है। बाकी दोस्तों बात करते हैं बाइक के एग्जॉस्ट के डिज़ाइन के बारे में तो कुछ ऐसा यहाँ पर बाइक का एग्जॉस्ट का डिज़ाइन है और आपको उस बाइक का ओवरऑल लुक यहाँ पर कैसा लगा तो ये आप हमें प्लीज़ comment करके शेयर कीजिएगा। और यहाँ पर बात करते हैं इस बाइक के इंजन के बारे में तो इस बाइक में दिया हुआ है 177.4 CC single cylinder four stroke two valve oil cooled engine और ये इंजन प्रोड्यूस करता है 17.13 पीएस की मैक्सिमम पावर और 15.5 न्यूटन मीटर का आपको बाइक से यहाँ पर मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलता है। अगर आप इस बाइक को चलाओगे स्पोर्ट्स मोड में, इसके अलावा अगर आप चलाते हो इस बाइक को अर्बन या रेन मोड में तो आपको इस बाइक से 13.87 पीएस की मैक्सिमम पावर देखने को मिलेगी और यहाँ पर 14.2 न्यूटन मीटर के आसपास का आपको इस बाइक से यहाँ पर मैक्सिमम टॉर्क यहाँ पर देखने को मिलने वाला है। इसके अलावा इस बाइक में दिया हुआ है फाइव स्पीड गियर बॉक्स और यहाँ पर बारह लीटर का फ्यूल टैंक इस बाइक में ऑफ़र किया हुआ है। और बात करते हैं बाइक से मिलने वाली माइलेज की तो ना आपको इस बाइक से 40 से लेकर 45 किलोमीटर पर लीटर के जो माइलेज है वो आपको इस बाइक से आसानी से देखने को मिल जाएगी। और यहाँ पर बात करते हैं बाइक की टॉप स्पीड के बारे में तो ना 124 किलोमीटर पर आवर के आसपास की इस बाइक की टॉप स्पीड है। बाकी यहाँ पर जो कंपनी है वो इस बाइक की 113 किलोमीटर पर आवर के आसपास की जो टॉप स्पीड है वो यहाँ पर क्लेम करती है। बाकी दोस्तों, अगर आप इस बाइक को ऑन करते हो, आपको क्या माइलेज और टॉप स्पीड इस बाइक से मिलती है तो ये आप हमें ज़रूर comment करके शेयर कीजिएगा। इसके अलावा इस बाइक के फ्रेम के बारे में अगर बात करें तो यहाँ पर डबल क्रैडल फ्रेम डिज़ाइन के ऊपर इस बाइक का फ्रेम बेस्ड है और यहाँ पर बात करते हैं बाइक के फ्रंट सस्पेंशन के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिलेंगे टेलीस्कोपिक फॉक्स सस्पेंशन और यहाँ पर आपको रियर में gas filled twin shock absorber यहाँ पर आपको इस बाइक में देखने को मिल जाएँगे। इसके अलावा अगर बात करते हैं बाइक के ब्रेक सेटअप के बारे में तो यहाँ पर आपको फ्रंट में देखने को मिलेगी 270 mm के फ्रंट में पेटल टाइप डिस्क ब्रेक और आपको उस बाइक के रियर में 200 mm की यहाँ पर आपको रियर में पेटल टाइप यहाँ पर आपको डिस्क ब्रेक आपको देखने को मिलेगी। इसके अलावा as a safety point of view आपको इस बाइक में ना सुपर मोटो का सिंगल चैनल एबीएस यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि आपकी सेफ्टी को काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर इंक्रीज कर देता है। इसके अलावा अगर बात करते हैं बाइक की टायर प्रोफ़ाइल के बारे में तो यहाँ पर फ्रंट में इस बाइक में ऑफ़र किए गए हैं 90 mm सेक्शन के टायर और आपको इस बाइक के रियर में 120 mm सेक्शन के आपको टायर देखने को मिल जाते हैं। बाकी फ्रंट और रियर में 17 इंचेस के यहाँ पर व्हील यहाँ पर दिए गए हैं। बाकी अगर बात करते हैं इस बाइक की ग्राउंड क्लियरेंस के बारे में तो इस बाइक की 180 mm की ग्राउंड क्लियरेंस है। इसके अलावा बात करते हैं बाइक की सीट हाइट के बारे में तो इस बाइक की 790 mm की सीट हाइट है।
तो अब बात करते हैं इस बाइक की कीज के बारे में। तो गाइस कुछ इस डिज़ाइन के में इस बाइक की कीज यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यार कीज का डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया इस बाइक में दिया गया है। तो यार चलिए की को करते हैं इंसर्ट और चेकआउट करते हैं बाइक का कंसोल। तो यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का कंसोल आपको बाइक में देखने को मिल जाता है और आप ना इस कंसोल को अपने फ़ोन से भी यहाँ पर कनेक्ट कर सकते हो। बाकी आपको कंसोल के अंदर काफ़ी सारी जानकारी यहाँ पर शो हो जाते हैं, like gear position, indicator, speed, time, average speed और यहाँ पर आपको उस बाइक में राइडिंग मोड भी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। इसके अलावा अगर बात करते हैं बाइक के हैंड बार के स्विचेस के बारे में, तो यहाँ पर आपको टॉप पे देखने को मिलेगा इस बाइक का पास स्विच। और गाइस अगर हम थोड़ा सा नीचे आते हैं तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा लोअर हाई बीम का स्विच और यहाँ पर उसके नीचे में देखने को मिलता है लेफ़्ट राइट इंडिकेटर का स्विच और यहाँ पर छोटा सा यहाँ पर आई का बटन दिया गया है। तो ये बटन है इन्फॉर्मेशन का, तो यहाँ से आप कोई भी इन्फो अपने कंसोल में यहाँ पर चेकआउट कर सकते हो। बाकी यहाँ पर आपको सबसे नीचे इस बाइक का हॉर्न का स्विच आपको देखने को मिल जाएगा। बाकी दोस्तों कुछ इस तरह का इस बाइक का हैंडल बार का डिज़ाइन है। तो बात करते हैं बाइक के राइट हैंड साइड के हैंडल बार के बारे में, तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा रेड कलर में इस बाइक का इंजन किल स्विच और यहाँ पर नीचे दिया गया इस बाइक का मोड का बटन। तो यहाँ पर आपको इस बाइक में ना तीन तरह के राइडिंग मोड आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि आपके यहाँ से चेंज होने वाले हैं। और सबसे नीचे आपको ना इस बाइक का इग्निशन स्विच आपको देखने को मिलेगा। बाकी जो बाइक के हैंडल बार की ग्रिप की क्वालिटी है वो यहाँ पर दोस्तों काफ़ी बढ़िया दी गई है। इसके अलावा ना इस बाइक में एल्यूमिनियम के ब्रेक लेवर और क्लच लेवर यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं, जिसकी वजह से बाइक की लुक यहाँ पर काफ़ी एनहेंस यहाँ पर हो जाती है। बाकी बात करते हैं कि यार बाइक में क्या क्या फीचर में देखने को मिलते हैं। तो ना यहाँ पर इस बाइक में काफ़ी सारे फीचर यहाँ पर दिए गए हैं। तो सबसे बढ़िया फीचर जो मेरे को इस बाइक में लगा वो है दोस्तों ग्लाइड थ्रू टेक्नोलॉजी वाला। तो ये फीचर वैसे काम करता है जैसे दोस्तों राइड बाय वायर यहाँ पर काम करता है, बट यहाँ पर टीवीएस मोटर ने इस टेक्नोलॉजी को ग्लाइड थ्रू टेक्नोलॉजी का यहाँ पर नाम दिया हुआ है। बाकी इस बाइक में, में डिजिटल आपको कंसोल मिलता है, सिंगल चैनल आपको एबीएस मिलता है और भी काफ़ी सारे फीचर आपको इस बाइक के अंदर देखने को मिल जाते हैं। बाकी दोस्तों अगर आप इस साल इस बाइक को परचेस करने का प्लान बना रहे हो ना, तो आप इस बाइक के लिए कम से कम चालीस हज़ार की Downpayment आज की डेट में कर सकते हो। और यहाँ पर जो आपकी हर महीने की EMI है वो यहाँ पर बनेगी चार हज़ार आठ सौ रुपए और ये EMI आपको ढाई साल के लिए इस बाइक की पे करनी पड़ेगी। इसके अलावा गाइस इस बाइक को ऑन करने के लिए आपको जो सैलरी है ना वो पंद्रह हज़ार के आसपास की होनी चाहिए। तो अगर आपकी इतनी सैलरी है तो आप आसानी से इस बाइक को ऑन कर सकते हो। बाकी दोस्तों इस साल आप में से कौन कौन इस बाइक को परचेज करेगा प्लीज़ हमें comment करके शेयर कीजिएगा। और गाइस अगर आपको Video अच्छी लगी है तो Video को लाइक करना और हमारे चैनल Gaadi Start को सब्सक्राइब करना। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट Video में, तब तक के लिए गुड बाय।